हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम लोग ray optics की एक और महत्वपूर्ण टॉपिक lens meker formula के ऊपर डिस्कस करेंगे। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक इसलिए है क्योंकि बोर्ड एग्जाम में इस टॉपिक के आने की संभावना जो होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। तो आपसे निवेदन है कि वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखें, जिससे आपके सारे कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएं। तो इसके लिए हमने यहाँ पे ऑलरेडी एक डायग्राम बनाया है जिसमें एक लेंस यल है जिसकी मोटाई कितनी है, टी है, और इसका अपवर्तनांक कितना है, एन टू है। ये एन वन अपवर्तनांक वाले माध्यम में रखा गया है। अब इसके मुख्य अक्ष पर एक वस्तु रखी गई है ओ, जिससे दो प्रकाश की किरणें चलती हैं। एक तो इसके मुख्य अक्ष के अनुदिश सीधे निकल जाती है, दूसरी वाली किरण जब सरफेस वन पर पहुंचती है तो इसका अपवर्तन होता है। अब जब अपवर्तन हुआ और सरफेस टू नहीं होता तो इस वस्तु का जो फाइनल इमेज हमको मिलता वो हमको I dash पे मिलता, यानी कि यहाँ से किरण जाती और अगर सरफेस टू नहीं होता तो ये सीधे यहाँ पे जाके मिलती। लेकिन सरफेस टू से इसका फिर से अपवर्तन हो जा रहा है, जिससे इसका प्रतिबिंब हमको आई पर मिल रहा है। ये आई इसका, इस ऑब्जेक्ट का फाइनल इमेज होगा। और अगर हम I dash की बात करें तो I dash surface to के लिए वर्चुअल ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, मतलब ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, वस्तु का काम कर रहा है। क्यों? क्योंकि देखिए जो भी किरणें आती हैं वो वस्तु से आती हैं, तो यहाँ पे ये किरण आ रही है सरफेस टू पर, लेकिन यहाँ से अगर हम देखेंगे तो इसको अगर डैश डैश करके आगे बढ़ाएं तो यही किरण है जो वस्तु से आ रही है। इसलिए I dash क्या होगा, इस सरफेस टू के लिए क्या होगा, वर्चुअल ऑब्जेक्ट का काम करेगा, आभासी वस्तु का काम करेगा, यानी कि वस्तु का काम करेगा। और इस पॉइंट पे इसका जब अपवर्तन होगा तो ये थोड़ा सा और इधर झुक जाएगी और आई पर आकर मिलेगी। और यहाँ से दूसरी किरण भी इसी तरह से गई है, तो यहाँ पे जब दोनों किरणें मिलेंगी तो इस ऑब्जेक्ट का जो फाइनल इमेज हमको मिलेगा वो आई पर मिल जाएगा। अब यहाँ पे जो भी चीज़ें आपको लिखनी होती हैं वो चित्र में जैसे बना है आप ऐसे करके लिख सकते हैं, और भी इसके दूसरे तरीके से डायग्राम बनाए जा सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे देखिए एक दूसरा डायग्राम है, इसमें भी क्या है कि एक ऑब्जेक्ट है, प्रिंसिपल एक्सिस पे रखी गई है, सारी चीज़ें वही हैं। एन वन इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यहाँ पे थोड़ी देर के लिए मान लिया जाए और इसका एन टू। तो यहाँ पे देखिए ऑब्जेक्ट जब यहाँ पे है तो यहाँ से ये थोड़ा सा शिफ्ट हुई इधर, अब ये सरफेस वन था आपका, ये सरफेस टू था। अगर ये सरफेस टू नहीं होता तो वहाँ पे दूसरा डायग्राम आपको अभी दिखाया गया कि इमेज आपका कुछ इधर बना था, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा इसकी कैटेगरी अलग है। यहाँ पे जब अपवर्तन हुआ तो देखिए यहाँ पे एक प्रतिबिंब आपको मिला जब इसको बैकवर्ड एक्सटेंड किए पहले सरफेस से अपवर्तन के बाद, तो यहाँ पे मिल गया I dash. अब ये I dash वाली जो किरण है ये सीधे हिट कर रही है किसको, सरफेस टू को, यानी कि ये सरफेस टू के लिए वस्तु का काम कर रही है। तो चाहे आप इस डायग्राम से करेंगे चाहे उस डायग्राम से करेंगे तो चीज़ें एक ही आएंगी। यहाँ पे इसका जो फाइनल इमेज आपको मिल रहा है वो कहाँ पे मिल रहा है, आई पे। तो सिमिलर चीज़ें हैं, आप कोई भी डायग्राम यूज करके कर सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम डायग्राम यही है, सभी किताबों में लगभग यही है, तो हम इसी से आपको बताते हैं। अब यहाँ पे पृष्ठ एक पे, पृष्ठ एक पे अपवर्तन होने पर क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप फार्मूला यूज करेंगे कौन सा, गोलीय पृष्ठ पर अपवर्तन के लिए सूत्र से। अब यहाँ पे आप जानते हैं कि एन वन से एन टू में रे जा रही है, तो पहले पृष्ठ पर अपवर्तन होने पर क्या हो जाएगा, एन टू बाई, यहाँ पे आप देखिए v की वैल्यू कितनी है, ये पी वन से मेजर की जाएगी, और यहाँ पे आपको ये मिला है कितना, v dash, ऐसा माना गया है। तो N two by V dash minus N one by U is equal to N two minus N one by कितना, आर वन हो जाएगा। ये आपका equation number first. R one इसलिए होगा क्योंकि जो दोनों सरफेसेस हैं इनके जो सेंटर ऑफ कर्वेचर हैं ये डिफरेंट डिफरेंट हैं, यानी कि सी वन और सी टू। आपको लग रहा होगा यहाँ फिगर देखने के बाद कि एक को ज़्यादा बड़ा बनाया गया है, एक को थोड़ा सा और ज़्यादा झुका दिया गया है। तो इनके जो सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या है, सी वन और सी टू हैं, इसलिए इनकी जो रेडियाई कर्वेचर होगी वो भी आर वन और are to होगी। तो ये आपका हो गया इक्वेशन फर्स्ट। अब पृष्ठ दो पर, पृष्ठ दो पर अपवर्तन होने से, अपवर्तन होने पर पृष्ठ दो के लिए I dash, I dash क्या करेगा, वस्तु का कार्य करेगा।
देखिए अगर प्रतिबिंब बना है पृष्ठ दो से तो किरणें भी वस्तु से आनी चाहिए, तो ये वाली किरण आ रही है वस्तु से, लेकिन इसको बैकवर्ड जब एक्सटेंड करेंगे तो मतलब ये वस्तु हो जाएगी। अब यहाँ पे वस्तु का कार्य जब करेगा तो यहाँ से आप पृष्ठ दो के लिए जो भी दूरी मापेंगे वो P2 से मापेंगे। तो अगर यहाँ पे वस्तु का कार्य करेगा तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे ये सोचना है कि अब लाइट रे कहाँ से कहाँ पे जा रही है, वो N2 से N1 में जा रही है, मतलब अब चीज़ें पलट गई हैं, N2 से N1 में जा रही है, अभी तक N1 से N2 में गई थी। तो यहाँ पे जब वस्तु का कार्य ये करेगा तो यहाँ पे आपका जो फार्मूला बनेगा वो हो जाएगा कितना, N1 by, ये देखिए इसके लिए आपका जो फाइनल इमेज बना है इसके डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक कितनी है, v है, तो N1 by कितना हो जाएगा, v minus N2 by U की वैल्यू देखेंगे तो यहाँ से ओवरऑल ये डिस्टेंस आपको पता नहीं है, यहाँ पे जो ये पूरी डिस्टेंस थी ये आपको पता है, यहाँ से ये आपके पास है v डैश। अब यहाँ से आपको डिस्टेंस चाहिए क्योंकि हम u की बात कर रहे हैं सरफेस टू के लिए, तो इसके लिए जो u बनेगा वो हो जाएगा कितना, u आपका बन जाएगा v डैश माइनस टी। अगर लेंस की थिकनेस आप लैप्स कर देंगे, ये वाली जो मोटाई है कितने में से, v डैश में से, तो आपको यहाँ से यहाँ तक की दूरी मिल जाएगी और ये हो जाएगा कितना, v डैश माइनस टी। तो एन टू बाई यू के स्थान पे आप लिखेंगे कितना, v dash minus T is equal to N one minus N two by कितना, आर टू। सारी चीज़ें जैसे आप गोलीय पृष्ठों पे अपवर्तन पढ़े थे उसी के अनुसार चल रही हैं, बहुत इजी है, बस आप इसको देखते रहिए। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, अगर हम t का कंपैरिजन करें किसके रिस्पेक्ट में, v डैश में, तो t v डैश की तुलना में बहुत छोटा है, तो यहाँ पे कुछ चेंजिंग हो सकती है। चूंकि t v डैश की तुलना में बहुत छोटा है, बहुत छोटा है, इसलिए v dash minus T nearly equal to v dash होगा। इसमें चूंकि t नियरली इक्वल टू जीरो ऐसा मान लिया जाएगा, क्योंकि हम लोग पतले लेंस के लिए lens maker formula कर रहे हैं। किसके लिए कर रहे हैं, पतले लेंस के लिए।
ये आपको समझना है। अब यहाँ पे आपका जो ये इक्वेशन सेकंड है ये थोड़ा सा शिफ्ट होगा, अतः N one by V minus N two by V dash is equal to N one minus N two by R two. ये आपका इक्वेशन थर्ड हो जाएगा। यहाँ पे आप लिख सकते हैं अगर चाहें तो v डैश माइनस टी का मान समीकरण दो में रखने पर, अगर आप चाहें तो ये चीज़ लिख सक-, लिख सकते हैं, अगर आप चाहें तो ये चीज़ लिख सकते हैं। अब क्या है कि आप समीकरण एक और तीन को जोड़ दीजिए, समीकरण एक और तीन को जोड़ने पर, जोड़ने पर आपको क्या मिलेगा, लेफ्ट वाली साइड लेफ्ट में जुड़ेगी, राइट वाली साइड राइट में। तो आपका ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट है और ये इक्वेशन नंबर थर्ड है। इसमें अगर देखें तो एक चीज़ आपको कॉमन नज़र आ रही है, जिनके चिन्ह क्या है, विपरीत हैं, तो ये चीज़ कैंसिल हो जाएगी। अभी आपको क्या मिला, आपको मिला N one by V minus N one by U is equal to, ये वाली चीज़ पहले लिखते हैं, N two minus N one by R one minus plus होगा क्योंकि हम लोग ऐड कर रहे हैं, तो यहाँ से आपको मिलेगा कितना, N one minus N two by R two. अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, एन वन कॉमन हो जाएगा, आपको मिलेगा one by V minus one by U is equal to, यहाँ पे अगर माइनस कॉमन कर लें तो सेम सेम चीज़ें आपको मिल जाएंगी, तो ये आपको मिलेगा N two minus N one by कितना, आर वन, यहाँ पे are to है। अब यहाँ पे माइनस अगर हम कॉमन करते हैं तो ये हो जाएगा N two minus N one by R two. फिर यहाँ से ये पूरी चीज़ कॉमन हो जाएगी, तो यहाँ से आपको मिलेगा एन वन, यहाँ पे one by V minus one by U is equal to N two minus N one under bracket one by R one minus one by R two. अभी यहाँ से एन वन को अगर हम ट्रांसफ़र करें इधर तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ से आपको मिल जाएगा one by V minus one by U is equal to N two by N one minus one और under bracket one by R one minus one by R two. यहाँ पे देखिए जब एन वन इधर आएगा तो N two by N one हो जाएगा, minus N one by N one होगा, तो मतलब यहाँ पे बचेगा कितना, वन। अब यहाँ से आपको एक चीज़ और समझ में आ रही होगी, चूँकि N two by N one is equal to कितना होता है, एन होता है, यानी कि पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे का अपवर्तनांक। तो इस तरह से आप यहाँ पे एन रिप्लेस कर लीजिए, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा one by V minus one by U is equal to N minus one under bracket one by R one minus one by R two. अभी यहाँ पे अगर थोड़ा सा और शिफ्ट करें, फोकस दूरी की परिभाषा से यदि u is equal to क्या हो, इन्फिनिटिव, तब v is equal to क्या होता है, f होता है। अब ये वैल्यू अगर हम यहाँ पे पुट कर दें इस वाले इक्वेशन में, इसको अगर आप कोई इक्वेशन मानना चाहें तो मान सकते हैं, बट यहाँ पे अगर हम u और v की वैल्यू पुट करें तो आपको मिलेगा, यहाँ से आपको मिल जाएगा वन बाई कितना, v की वैल्यू f के बराबर हो जाएगी माइनस वन बाई ये आपका इन्फिनेटिव है is equal to N minus one under bracket one by R one minus one by R two, ये हो जाएगा आपका। अब यहाँ पे ये वैल्यू तो हो जाएगी जीरो पूरी ओवरऑल, तो यहाँ से one by F is equal to कितना मिला, N minus one under bracket कितना, one by R one minus one by R two, ये आपका lens meker formula हो जाएगा। लेकिन अभी यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें और समझनी है। अगर हम इसको कोई इक्वेशन मानते हैं, सपोज ये इक्वेशन नंबर फोर है और ये इक्वेशन नंबर फाइव है, तो समीकरण चार और पाँच की तुलना करने पर क्या आपको मिलेगा, आपको पतले लेंस का सूत्र मिल जाएगा। देखिए वन बाई एफ की वैल्यू कितने के बराबर हो जाएगी, one by V minus one by U के, जो चीज़ आप लोग जानते हैं टेंथ क्लास से। यानी कि यहाँ पे अगर आप कंपेयर करेंगे तो राइट हैंड साइड दोनों की क्या है, इक्वल है, तो लेफ्ट हैंड साइड भी इक्वल हो जाएगी। तो आपको मिलेगा one by F is equal to one by V minus one by U. ये पतले लेंस के लिए सूत्र है, लेकिन lens meker formula नहीं है, ये पतले लेंस के लिए सूत्र है। Lens meker formula आपका ये है, ये इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है इसे, ये एग्जाम में पूछा जाता है।
तो अब इससे थोड़ा सा आगे की बात कर लेते हैं। अभी तक ये लेंस ऐसे मीडियम में प्लेस किया गया था जिसके दोनों साइड के जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स थे वो सेम थे, लेकिन अगर इसको प्लेस कर दिया जाए ऐसे मीडियम में कि लेंस के दोनों ओर का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो वो डिफरेंट हो और लेंस का भी अपने आप में जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो वो कुछ और हो, तब ये फार्मूला लेंस मेकर का कैसा बनेगा ये आपको समझना है। ये हालांकि आगे की चीज़ है, ये भी आपको समझना है। हो सकता है ये कंपटीशन में आपसे पूछा जा सकता है, बट बोर्ड एग्जाम के लिए आपको यहीं तक सॉल्व करना है। आप इसको अच्छे से तैयार रखिए। तो उसके लिए हम लोग बात करते हैं। यहाँ पे सपोज कर लीजिए कि ये वाला मीडियम एन वन है, ये एन टू है और ये एन थ्री मान लेते हैं। तो इस फार्मूले का अगर यूज करेंगे तो पहले सरफेस पे यानी कि सरफेस वन पे पृष्ठ एक पर आपको जो फार्मूला मिलेगा वो आपको मिलेगा N two by V dash, V dash आपका यही होगा। अब देखिए इस वाले डायग्राम से हम आपको बता रहे हैं तो सारी चीज़ें वही रहेंगी, बिकॉज यहाँ पे कुछ चेंज क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे साइन कन्वेंशन यूज नहीं किया जा रहा है। आपको एक फार्मूले की हेल्प से दूसरा फार्मूला प्रूव करना है, क्योंकि उस फार्मूले में ऑलरेडी साइन कन्वेंशन यूज किया जा चुका है। इसलिए आप डायग्राम कैसे भी बनाएंगे, चाहे ऐसे बनाएं या ऐसे बनाएं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फार्मूला वही आएगा। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप चाहे तो lens meker formula जो निकाला गया है इस वाले डायग्राम से ट्राई करिएगा और हमें कमेंट से बताइएगा कि चीज़ें सेम ही आएंगी। वैसे सेम ही आएंगी क्योंकि हम दोनों टाइप बताते हैं। बस इस वीडियो में आपको अगर वो चीज़ हम बताएंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे पहले सरफेस पे क्या हो जाएगा, N two by V dash minus N one by कितना, यहाँ पे आपके लिए u is equal to कितना हो जाएगा, N two minus N one by कितना। अब पहले सरफेस के लिए आर वन बनेगा, ये आपका इक्वेशन फर्स्ट हो जाएगा। अब सरफेस टू की अगर बात करेंगे तो सरफेस टू पे आपको मिलेगा, अब देखिए लाइट रे कहाँ से कहाँ जा रही है, एन टू से एन थ्री में जा रही है। इट मीन्स यहाँ पे एन वन से एन टू में गई तो आपने एन टू को पहले लिखा। अब एन टू से एन थ्री में जा रही है, इट मीन्स यहाँ पे क्या हो जाएगा, एन थ्री बाई कितना। अब यहाँ से आपको ये एनालाइज करना पड़ेगा कि v की वैल्यू क्या है, तो ये आपका v है, यहाँ से देखिए ये आपका क्या है, v है। तो एन थ्री बाई कितना हो जाएगा, v माइनस यहाँ पे एन टू बाई कितना, यू की वैल्यू। अब अगर यहाँ पे देखेंगे तो यू की वैल्यू सरफेस टू के लिए जो बनेगी, यहाँ से मेजर की जाएगी डिस्टेंस, ये हो जाएगी v dash plus T. But T क्या है, v डैश की तुलना में बहुत छोटा है, इसलिए t को अगर हम जीरो के लगभग माने तो हमको u की वैल्यू क्या मिलेगी, v डैश ही मिलेगी। इसलिए यहाँ पे आप क्या रखेंगे, v dash plus T is equal to N three minus N two by कितना, आर टू, या इसको हम लिख सकते हैं एन थ्री बाई कितना, v minus N two by कितना, v dash is equal to N three minus N two by कितना, आर टू। ये आपका सेकेंड इक्वेशन हुआ। अब यहाँ पे अगर ऐड करेंगे तो ये चीज़ कैंसिल हो जाएगी, आपको क्या मिल जाएगा, N three by V minus N one by U is equal to N two minus N one by R one plus N three minus N two by R two. ये आपका फार्मूला हो जाएगा, यानी कि कब का, जब दोनों ओर के माध्यम अलग-अलग हों, तब इस केस में आपको ये फार्मूला मिल जाएगा। बहुत इजी है। अगर पहला कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ में आया है तो ये वाला कॉन्सेप्ट भी आप इजीली समझ सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आप अब इन दोनों डायग्राम का यूज करके lens meker formula आसानी से निकाल सकते हैं। आप इस डायग्राम से करके हमें बताइएगा। बस आज के वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में नई टॉपिक के साथ आपके साथ जुड़ेंगे। अगर आपको कहीं पे कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।